हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूटू चैनल में जैसा कि आप देख रहे हैं बोड पर हम लोग पढ़ रहे थे आधुनिक भारत और यह पार्ट मेरा 21 है एकिसमा पार्ट आया और हम टॉपिक पढ़ रहे थे हम लोग गवर्नर गवर्नर जेनरल एवं वाइ सब्सक्राइब और इसमें पर रहे थे भारत के गवर्नर जेनरल लौर्ड बिलियम बैंटिंग के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे तो चलिए अठारा सो अठारा सो पैथिस तक यह इसका सासन कर रहा भारत में और इसी ने मंदल आयुक्तपद का निर्मान किया भारत में मंदल आयुक्तपद का का निर्मान किया और मंडल आयुपद क्या होता है जैसा कि एक एक जीला में डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है एक जीला का पदादिकारी ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है डी सी होता है और जीला जीला को भी मिला करके कुछ और जीला को भी मिला करके जिसका निर्मान किया जाता है उसे का जाता है मंडल आईप्त और उस मंडल आईप्त एक पद बनायाता है उसके तोरत एक पद बनायाता है और उस पद के किसी को अधिकारी निउक्त किया जाता है जैसे जिला का अधिकारी होता है डिस्ट्रिक कलेक्टर उसी तरह से मंडल आयुक्ट का भी कोई अधिकारी हुआ करता है और यह पद बनाया था कौन लॉर्ड बिलियम बैंटिंग और इसी के समय में 1833 में अगला चार्टर एक्ट बनकर आया और इसके तहत क्या कर दिया गया बंगाल के गवर्नर जेनरल को पावर को बढ़ा करके उसे भारत का गवर्नर जेनरल बना दिया गया और जो पहले का अलता था बंगाल का गवर्नर जेनरल अब उसे कहा जाने लगा भारत का गवर्नर जेनरल और अगला का इसी एक्ट के तहत अंग्रेजी को अधिकारिक भा अफिसियल लेंग्वेज बनाया गया इसी एक्ट के तहत भारत में अंग्रेजी को अधिकारिक भासा या अफिसियल लेंग्वेज बनाया गया तीसरा काम इस्ट इंडियन कंपनी के जितने भी वैपारिक अधिकार हुआ करते थे उन सभी के सभी वैपारिक अधिकार इस एक् कान 1834 में लॉड मेकावले मिनट्स एक मीशन या आयोग का गठन हुआ किया कौन लॉड विलियम बेंटिंग अठारा सो चोतिस में लाड लाड मेकाउले मिनट्स आयवग या निशन का गठन किया जिसका अध्यक्ष बना ही दिया कि इसको लाड मेकाउले को और इसके तहत भारतिय सिक्षा में सुधार लाना था इसके तह भारतिय सिक्षा में सुधार लाना था और क्या सुधार लाना था कि इंडियन सिक्षा जो था उसको उसको उसमें अनिवार्ज कर दिया गया क्या इंगलिस को अनिवार्ज कर दिया गया हमारे भारतिय सिक्षा में इंगलिस को अनिवार्ज कर दिया गया और इसके अ जिसे कहा जाता है और इसी के सासनकाल में माथे पर जातिय चिन या कानों में बाली नो पहनने का प्रतीबंद लगा था नहीं कोई भी प्यान नहीं सकता है इसी लिए 1806 में तमिलाडू के वेलोड में हुआ था कौन सा विद्रो और ये काम माथे पर चिन या कानों में बाली लगाने पर विद्रो किया था साइन के लोगों ने जो तमिलाडू के वेलोड से शुरू हुआ था और अगला काम सती पर्था लोड विलियम बेंटिंग ने 1829 में हटाया किसके साहता से राजा रोम राजा राम मोहन राइके जो हमारे भारत के एक बहुत बरेज समा सुधारक के रूप में इसका नाम बेशुमार हुआ है और इसी की साहता से सती पर्था कतम किया और 1829 में और अकबर और माराथा पेशवा में भी इस सती पर्था पर परती बंद लगाने की कोशिस किया था और आगला कर्नल एसली माइन की साहता से 1830 में ठगी पर्था को भी पर्थी बंद लगाया माने इसकी साहता से लॉड्वियम बैंटिंग ने ठगी परता पर पर परती बंद लगाया अब सबार उठता है कि थवी पढ़ता होता क्या है माने देवी काली माता का पूजा करना ही थवी पढ़ता करता है इस पर पतिबंद लगा था कौन लॉर्ड विडियम बेंटी किसकी साहता से तो करनल एसली माइन की साहता से 1835 में कि इसी ने कलकता में कलकता मेडिकल कॉलेज की अस्थापना किया और अगला काम लॉर्ड मैकॉले की अनुसंसा लॉर्ड मेकॉले की अनुसंसा के द्वारा इंग्लिज को सिक्षा का माध्यम बनाया गया माने अंग्रेजी को सिक्षा का माध्यम बनाया गया और यही लॉर्ड मेकॉले हमारे भारत के कानून को कानून को भरगी करन किया क्लासिफाइड किया कानून को यही लॉर कवलेंस और हमारे सिक्षा-फदाइ को आकर चेंज किया और किसके Lord विलियम बैंटिक के समय के समसे और इस नहीं लौड विलियम मो में मैसूर 1834 रो मध्य केचर ब्रिटीश समर्णाज में मिलाया और मध्य कचेर को हरख कर ब्रिटीश सम्राज में मिलाया और इसी के शासन काल में भारतिय के इनागरिक के उत्स्तम-पद पर जो निक्त षोता था और उसका वेतन प्रति मां होता था 700 रुपए प्रति मां हुआ करता था और लॉड बिलियन बेंटिंग ने अपने सासन काल में शिशू बाली का के हत्या पर भी प्रति बंद लगाया था इसके बाद अगला भारत के गवर्णर जनलर बनकर आया लॉड चार्ल्स मेटकॉव इसका सासन काल 1835 स चतिस साल तक रहा और केवल ये एक साल तक रहा और इसी ने भारतिय समाचार पत्र भारतिय न्यूज पेपर के परति बंद को हटाया और इसी को कहा जाता है इसी लॉड शाल समेटकॉव को भारतिय समाचार पत्र के मुक्ति दाता कहा जता है और इस समाचार पत्र पर कभी लगाया था परतिबंद किसने लाड वेलेजली ने लगाया था और इसको परतिबंद को हटाया किसने लाड चाल्स मेटकॉफ ने यह बहुत बड़ा अच्छा काम किया इसी इससे एक ही कुशन बनता है अगला भारत का गवर्णर जेनरल बनकर आया लाड ऑकलाइंड जो अठ अठम आंगल अफगान युद हुआ 1849 से 1842 तर और 1849 में अठारा सो उन्चालिस में अकलाइंड ने कलकत्ता से दिल्ली तक जो रोड बना था जीटी रोड आप जानते होंगे ग्रंट रंक रोड जो कभी सेर्षा सूरी ने बनवाया था अपने सासनकाल में उसको उसने मरम कर गया कौन लॉड अर्कूलाइंड ने अपने सासनकाल में और दूसरा इसने अपने सासनकाल में भारतिये विद्यार्थियों को डॉक्टरी सिक्षा प्राप्त करने है तू बिदेश जाने के लिए ब्रिटीस सांसद में अनुमति प्रदान दी गई और इसी के शासनकाल म कर यह काम हुआ बारतिये स्टूडेंट को विदेश जाने के लिए डॉक्टरी सिक्षा प्राप्त करने है तू ब्रिटीस सांसद में यह अनुमति दिया गया कि आप जा सकते हैं विदेश डॉक्टरी सिक्षा प्राप्त करने के लिए अगला लॉड एलीन बरो अगला भार पर्थम आंगल अफगान युद हुआ जिसमें अफगान बुरी तरह से प्राजित हुआ अफगान बुरी तरह से प्राजित हुआ और आगला इसी के सासन काल में सिंध को अगस्त 1843 में पूर्ण रूप से लोड एनी एलीन बरो ने पूर्ण रूप से सिंध को बृटीस समराज में मिला लिया और इसी लिए ये जैसे ही बिजय हुआ इसी बिजय पर नेपियन ने एक कथन कहा है कि ये किर्ण पर बात क्या है किस बात पर तिपनि कहा एए सिंध के विजय पड़ ये टिपनि कहा है ने पियर ने और इसी के साशनकाल में 1843 में दास प्रथा पर इसने भी परतिबंद लगाया था और 1843 में ही अगला अधिनियम बनकर आया था अगला एक्ट पाचमा एक्ट बनकर आया था 1843 में और इसके तहट जो दास प्रतिबंद लगा दिया गया था फिर से साशनकाल में रंभी बार के दिन छूट्ट्टी का संडे को चुटी का जो चुटी जो होता है यह शुरुआत हुआ ही कब 1843 में और किसके सासनकाल में लौड एनिल एलीन बरो के सासनकाल में यह काम हुआ इसके बाद अगला भारत का गवर्नर बनकर आया लौड हार्डिंग 1844-1848 तक रहा और इसके समय में पर्थम आंगल सिख युद हुआ जो 1845-46 तक रहा और इसमें अंग्रेज विजय हुआ इसमें अंग्रेज विजय हुआ और इसने भी नर्वली पर्था पर उसने भी परतीबंद लगाया था कौन लौड हार्टिंग ने भी और इसके बाद अगला गवर्नर जनरल बनकर आया भारत में लौड कहने का मतलब हम हुआ कहने का मतलब हम हुआ जो है कौन था कौन था लौड चार्ज मेटकॉप से लेकर और लौड एनिल लौड हार्डिंग तक एक्जाम पॉइंट ऑफ ल्यू से कोई दिए गवर्नर जनरल भारत का इंपोर्टेंट इतना नहीं हुआ करता है और इंपोर्टेंट है कौन लौड डलहोजी फिर भी हम लोगों ने इसको पढ़ा कोई बात में तो अगला भारत का गवर्णर जनरल बनकर आया लौड डलहोजी 1848-1856 तक यह भारत का गवर्नर जनरल रार और इसने आते ही 1848 में पंजाब में पंजाब के की और में राजा दिलिप सिंग पर आक्रमन किया और इसके साथ संदी कर के और राजा दिलिप सिंग को पैंसर कनी बना करके भेज दिया का लंदन और लंदन जैसे ही बेजा तो राजा दीप सिंग के हाथों कि दुनिया का सबसे परसिद हीरा 1849 में महारानी विट्योडिया को गिप्ट कर दिया गया और इसने भारत में लड़ लौजी ने हरप की नीती अपनाया था आप जानते ही होंगे हरप की नीती अपनाया था और उसने कई प्रांतों को हरप हरप कर बिर्टी समराज में मिलाया था जब हम आप जब आपसे अगली क्लास में आपसे रुगरू होंगे जब 22 में आपसे रुगरू होंगे पार 22 में तो हम किस-किस प्रांत को किस-किस ओडर में लौड लौजी न झाल, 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 झाल.